नमस्कार, स्वागत है आपका chunav aaj tak पर। मैं हूं आपके साथ प्रियंका दुबे। लोकसभा चुनाव के बाद एक तरफ जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केंद्र सरकार के गठन की तैयारियों में जुटे हैं, अंदर खाने टीडीपी और जेडीयू समेत गठबंधन के तमाम दलों के लिए मंत्रिमंडल तय किए जा रहे हैं। वहीं सरकार गठन की इस कवायद के बीच महाराष्ट्र में राजनीतिक उथल-पुथल मची हुई है। महाराष्ट्र से जुड़ी खबर हम आपको विस्तार से बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको बता दें कि chunav aaj tak पर चुनाव से जुड़ी तमाम अहम खबरों का एकमात्र विश्वसनीय ठिकाना है। लिहाजा अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। अब बात महाराष्ट्र की राजनीति की। महाराष्ट्र की राजनीति में गुरुवार का दिन बेहद अहम साबित हो रहा है। सूत्रों के मुताबिक, जानकारी के मुताबिक चुनाव के नतीजों के बाद Ajit Pawar गुट के 10 से 15 विधायक शरद पवार के संपर्क में हैं। इस बात के भी आसार जताए जा रहे हैं कि Ajit Pawar गुट के कुछ विधायक आने वाले वक्त में शरद पवार के खेमे में जा सकते हैं। लोकसभा चुनाव में खबर प्रदर्शन के बाद राष्ट्रवादी congress पार्टी यानी ncp के प्रमुख Ajit Pawar ने पार्टी के मंत्री और विधायकों के साथ अलग-अलग बैठकें बुलाई हैं। इन बैठकों में पार्टी के प्रदर्शन की समीक्षा की गई है। साथ ही इस साल सितंबर अक्टूबर के महीने में होने वाली आगामी विधानसभा चुनाव की रणनीति पर भी चर्चा की। लोकसभा चुनाव में ncp ने 4 सीटों पर चुनाव लड़ा, जिसमें से केवल एक सीट रायगढ़ पर ही जीत हासिल कर पाई। बारामती, शिरूर और उस्मानाबाद लोकसभा सीटों पर Ajit Pawar गुट को हार का सामना करना पड़ा। गुरुवार को हुई बैठकें इसीलिए भी महत्वपूर्ण मानी जा रही हैं कि पार्टी के कुछ नेताओं ने चुनाव के दौरान सहयोगी दलों bjp और शिवसेना पर ncp उम्मीदवारों के पक्ष में ताकत नहीं झोंकने का आरोप लगाए हैं, जिसे गठबंधन के बीच संबंधों में आई दरार के तौर पर भी देखा जा रहा है। ncp के अमोल मिटकरी ने दावा किया है कि bjp और शिंदे गुट के नेताओं और कार्यकर्ताओं ने पहल नहीं की, जिसका खामियाजा लोकसभा चुनाव में ncp उम्मीदवारों को उठाना पड़ा है। अब Ajit Pawar इस बात पर मंथन कर रहे हैं कि सहयोगी दलों के साथ तालमेल कैसे बेहतर किया जा सके। साथ ही महाराष्ट्र में इसी साल के आखिरी महीने में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले जमीनी स्तर पर गठबंधन और सहयोग कैसे मजबूत किया जाए, इस पर भी बातचीत जारी है। ncp महाराष्ट्र विधानसभा में 80 से 90 सीटें मिलने की उम्मीद कर रही है। ncp के वरिष्ठ नेता छगन भुजबल ने हाल ही में पार्टी की एक बैठक में Ajit Pawar से कहा था कि वह ncp को विधानसभा में 80 से 90 सीट देने के वादे की याद bjp को दिलाएं, ताकि बाद में आखिरी समय पर भ्रम की स्थिति पैदा ना हो।
इसके अलावा महाराष्ट्र से खबर है कि मुख्यमंत्री Eknath Shinde की शिवसेना केंद्रीय मंत्रिमंडल में कैबिनेट बर्थ और एक राज्य मंत्री की मांग कर रही है। शिंदे ने लोकसभा चुनाव में 14 सीटों पर चुनाव लड़ा था, जिसमें से पार्टी ने सात सीटों पर जीत हासिल की है। मुख्यमंत्री Eknath Shinde ने भी पार्टी के सभी निर्वाचित सांसदों की एक बैठक बुलाई है। वहीं लोकसभा चुनाव में चार में से केवल एक सीट जीतने वाले Ajit Pawar ने केंद्रीय मंत्रिमंडल में एक राज्य मंत्री पद देने की मांग की है। महाराष्ट्र की खबरों पर आगे भी दिन भर चर्चा रहेगी। फिलहाल मेरे साथ इतना ही। chunav aaj tak पर आप चुनाव, राजनीतिक पार्टियों और चुनावी मुद्दों की जानकारी हासिल कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।